जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करता है। देखिए, अगर आपने मान लिया कि आप हार चुके हैं तो आप बिल्कुल हार चुके हैं, लेकिन अगर आपने ठान लिया कि आपको जीतना ही है हर कीमत पर, तो आप बिल्कुल निश्चित रूप से जीतेंगे। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में करेंगे हम 16 दिसंबर के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs पे। देखिए, आज के वीडियो में टोटल हम 12 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट है उन पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वीडियो के PDF लिंक मिल जाएगी। देखिए, साथ में एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि नवंबर महीने का जो मंथली Current Affairs है इसका पार्ट वन मैंने कल रात में अपलोड किया था नौ बजे, तो आप उसको देख सकते हैं और उसकी PDF जो है फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट में अपना कमेंट जो है जरूर बताइएगा आप कमेंट बॉक्स में कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। देखिए, आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के मिथिला मखाना को भौगोलिक संकेतक यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया। तो देखिए, मिथिला मखाना आपका बिहार का है। बिहार में ये मखाना काफ़ी फेमस है। तो मिथिला मखाना को अभी हाल ही में भौगोलिक संकेतक टैग दिया गया है। देखिए, बिहार के कुछ और भी उत्पाद हैं जिनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया था रिसेंटली। देखिए, बिहार के मधुबनी पेंटिंग को और कतरनी चावल को, मगही पान को, सिलाव खाजा को और शाही लीची और भागलपुरी जर्दालू को और साथ में अभी जो है रिसेंटली मिथिला मखाना को, इन सभी को जो है भौगोलिक संकेतक टैग दिया गया है। देखिए, इन सातों का नाम नोट कर लीजिए। एग्जाम में अगर पूछा जाए कि मिथिला मखाना या फिर मधुबनी पेंटिंग, कतरनी चावल और मगही पान, सिलाव खाजा, शाही लीची और भागलपुरी जर्दालू, ये किस राज्य से संबंधित रखते हैं? तो ये सभी बिहार से संबंधित रखते हैं। इन सभी को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया जा चुका है। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया? तो देखिए, जो सरयू नजर नहर राष्ट्रीय परियोजना है इसका उद्घाटन यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में पीएम मोदी के द्वारा अभी हाल ही में किया गया है। देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जिले में सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया। देखिए, जो सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना है ये परियोजना 14 लाख हेक्टेयर से अधिक भूमि को सिंचाई के लिए सुनिश्चित पानी प्रदान करेगा और मुख्य रूप से पूर्वी उत्तर प्रदेश के लगभग 29 लाख किसानों को लाभान्वित करेगा। और ये जो परियोजना है जिसका नाम क्या है, सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना, तो ये परियोजना 9,800 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से पूरी हुई है, जिसमें से पिछले चार वर्षों में छियालीस सौ करोड़ रुपए से अधिक का प्रावधान किया गया था। देखिए, किसी भी परियोजना के बारे में दो खास बातें होती हैं। पहला ये कि उसकी टोटल लागत कितनी आई, दूसरा वो किस क्षेत्र से संबंधित है। तो अभी हम बात कर रहे थे सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना की। तो ये परियोजना जो है कुल अंठानवे सौ करोड़ रुपए से अधिक की लागत से जो है पूरी हुई है, इसको याद रखिएगा। और इससे लाभान्वित होंगे कितने किसान? उनतीस लाख किसानों को ये लाभ पहुंचाएगी, ठीक है। और ये परियोजना कहाँ पर स्थित है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में मतलब इसको इसका भी हाल ही में उद्घाटन किया गया है पीएम मोदी के द्वारा। और देखिए, ये परियोजना जो है ये मुख्य रूप से जो पूर्वी उत्तर प्रदेश, जिसको पूर्वांचल के नाम से आप जानते हैं, तो पूर्वांचल में सिंचाई के लिए ये सुनिश्चित पानी के साथ पानी की कमी की समस्या को पूरा करेगा। यानी कि जो पूर्वांचल होगा उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल क्षेत्र, उसको जो है सबसे अधिक लाभ मिलेगा इस सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना से। और ये सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना जो है इसमें क्षेत्र के जल संसाधनों का इष्टतम उपयोग सुनिश्चित करने के लिए पांच नदियों, कौन कौन सी नदियां हैं नोट कर लीजिएगा, घाघरा, सरयू, राप्ती, बाणगंगा और रोहिणी को आपस में जोड़ना भी शामिल है। तो इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसमें आपको सारी डिटेल्स मिल गई हैं सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना के बारे में, जिसका उद्घाटन पीएम मोदी के द्वारा हाल ही में किया गया है। और मैं आपको 2000% गारंटी देता हूं कि आने वाली जितनी परीक्षाएं हैं उन सभी में यहाँ पे जितनी लाइनें मैंने बताई है इनमें से कोई ना कोई लाइन प्रश्न के रूप में मिल जाएगी। तो पूरी इन्फॉर्मेशन को नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने ई लर्निंग प्लेटफॉर्म उन्नति को लॉन्च किया? तो देखिए, उन्नति नाम का जो ये ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है इसको दिल्ली पुलिस ने लॉन्च किया हाल ही में। देखिए, उन्नति जो है ये दिल्ली पुलिस दक्षिणी पश्चिमी जिले द्वारा युवाओं को शिक्षित करने और समाज को के कमजोर वर्गों से स्कूल छोड़ने वालों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने में मदद करने के लिए एक ई लर्निंग और प्रमाणन पहल है। तो याद रखिएगा, जो उन्नति है एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसको दिल्ली पुलिस ने हाल ही में लॉन्च किया है। चौथा प्रश्न आज का है कि आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत सबसे अधिक लाभार्थियों वाले राज्यों की सूची में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो देखिए, महाराष्ट्र जो है ये आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के तहत सबसे अधिक लाभार्थियों वाले राज्यों की सूची में पहले स्थान पर है और इस सूची में तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है और गुजरात तीसरे स्थान पर है। फिर से सुनिए कि आत्मनिर्भर भारत योजना जो है इसके तहत सबसे अधिक लाभार्थियों को रोजगार देने के मामले में महाराष्ट्र पहले स्थान पर, तमिलनाडु दूसरे स्थान पर और गुजरात तीसरे स्थान पर है। देखिए, महाराष्ट्र में इस योजना के अंतर्गत कुल कितने छः लाख उनचास हज़ार पाँच सौ साठ लाभार्थियों और तमिलनाडु में कुल पाँच लाख पैंतीस हज़ार छः सौ पंद्रह लाभार्थियों और गुजरात में चार लाख चौवालीस हज़ार सात सौ इकतालीस लाभार्थियों और कर्नाटका में तीन लाख सात हज़ार एक सौ चौंसठ लाभार्थी जो है दर्ज किए गए हैं। और देखिए महाराष्ट्र में आपको बता दूँ, देखिए महाराष्ट्र में कुल सत्रह हज़ार पाँच सौ चौबीस प्रतिष्ठानों के नए कर्मचारियों को इस योजना के तहत कुल चार सौ नौ दशमलव सात दो करोड़ रुपए प्रदान किए गए हैं। और गौरतलब है कि भारत सरकार ने एक अक्टूबर 2020 से 31 मार्च 2022 तक की अवधि के लिए कोविड 19 के दौरान कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में पंजीकृत जितने भी प्रतिष्ठान हैं, उन सभी प्रतिष्ठानों में रोजगार रोजगार सृजन को प्रोत्साहित करने के लिए आत्मनिर्भर भारत योजना को लॉन्च किया था। तो ये जो आखिरी वाली लाइन है, मैंने आपको बता दिया इसमें कि आत्मनिर्भर भारत योजना को कब लॉन्च किया था, इसको आप अलग से नोट करके जो है इंपॉर्टेंट टैग कर लीजिएगा तारीख, ठीक है, कि भारत सरकार ने 1 अक्टूबर 2020 से 31 मार्च 2022 तक की अवधि के लिए कोरोना के दौरान कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में पंजीकृत जितने भी प्रतिष्ठान हैं, उन सभी में रोजगार सृजन को प्रोत्साहन करने के लिए इस आत्मनिर्भर भारत योजना को लॉन्च किया था। अगला प्रश्न हमारा है कि किस खिलाड़ी को नवंबर का ICC player of the month चुना गया? देखिए, हर महीने का ICC player of the month चुना, जो भी चुना जाता है वो एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है। अगर आपने रिसेंटली बहुत सारे एग्जाम हुए हैं तो उनमें आपने देखा होगा, मतलब पेपर दिया था आपने अगर, तो उसमें देखा होगा आपने कि ICC player of the month जो है पूछ लेता है। तो यहाँ पे मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जनवरी से लगाए नवंबर तक के सभी ICC player of the month, ठीक है। तो महिला पुरुष दोनों को आप, आपका नाम मिलेगा कि किस महीने में किस महिला या फिर किस पुरुष क्रिकेटर को ICC player of the month चुना गया। तो अभी हम बात कर रहे हैं नवंबर की। तो देखिए नवंबर महीने में डेविड वार्नर को ICC player of the month male यानी कि पुरुष चुना गया है। देखिए जो आपके डेविड वार्नर हैं, आपको पता होना चाहिए कि ये ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के पुरुष क्रिकेटर डेविड वार्नर को और जो वेस्ट इंडीज़ की जो एक महिला खिलाड़ी हैं, महिला क्रिकेटर हैं हेली मैथ्यूज, इन दोनों को जो है नवंबर महीने के लिए ICC player of the month चुना गया है। देखिए यहाँ पे पूरी सूची दी गई है हर महीने की, ठीक है। जैसे कि जनवरी 2021 में ऋषभ पंत को ICC player of the month चुना गया और महिला क्रिकेटर्स में जो आपकी शबनीम इस्माइल हैं जो कि दक्षिण अफ्रीका क्रिकेटर हैं, इनको ICC player of the month चुना गया था। और फरवरी में रविचंद्रन अश्विन को चुना गया था ICC player of the month और इंग्लैंड की टैमी ब्यूमोन को चुना गया था आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ. तो देखिए इसका स्क्रीनशॉट लेके आराम से नोट कर लीजिएगा आप, ठीक है। छठवां प्रश्न की हाल ही में किसने धन रेखा बचत जीवन बीमा योजना शुरू की? तो देखिए इस धन रेखा बचत जीवन बीमा योजना को एलआईसी ने शुरू किया हाल ही में। देखिए एलआईसी यानी कि जो आपका भारतीय जीवन बीमा निगम है, तो इसकी इस योजना के तहत न्यूनतम सम एश्योर्ड दो लाख रुपए है, जिसमें अधिकतम सम एश्योर्ड पर कोई ऊपरी प्रतिबंध नहीं है।
और देखिए इस बीमा पॉलिसी, देखिए कोई भी बीमा पॉलिसी होती है तो उसमें एक नियम और शर्त होता है कि कितनी एज तक जो है आप इस बीमा का लाभ ले सकते हैं और उसमें टर्म्स एंड कंडीशन बहुत सारे दिए जाते हैं। तो इस पॉलिसी में भी एक टर्म एंड कंडीशन है। देखिए इस पॉलिसी अवधि के आधार पर प्रवेश करने की जो न्यूनतम आयु है ये नब्बे दिनों से लेकर आठ वर्ष तक है। यानी कि अगर ये पॉलिसी कोई लेना चाहता है तो वो कम से कम नब्बे दिन का हो या फिर आठ साल तक का हो, ठीक है। तो ये है आपका धन रेखा बचत जीवन बीमा योजना। देखिए भारतीय जीवन बीमा निगम के बारे में बात करें तो इसके संस्थापक यानी कि इसकी स्थापना भारत सरकार ने की थी एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को। देखिए एल आई सी का स्थापना वर्ष हर साल पूछा जाता है किसी न किसी एग्जाम में, याद रखिएगा। एल आई सी को एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को स्थापित किया गया था। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं एम आर कुमार, इसका मुख्यालय है मुंबई में। सातवां प्रश्न की हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस युद्ध में भारत की जीत के 50 साल पूरा होने के उपलक्ष्य में स्वर्णिम विजय पर्व का उद्घाटन किया? तो देखिए ये युद्ध था 1971 का। देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच में टोटल तीन युद्ध हुए, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, एक बार फिर से रिवाइज कराने जा रहा हूँ, ध्यान सुनिएगा। देखिए पहला युद्ध हुआ था 1965 में, दूसरा युद्ध हुआ था 1971 में और तीसरा उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो पैंसठ, इकहत्तर और निन्यानवे तीन युद्ध हुए थे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। तो इन तीनों युद्धों में भारत ने पाकिस्तान को धूल चटा दी थी। इसमें जो आपका 1971 वाला युद्ध है ये थोड़ा सा ज़्यादा हाईलाइटेड है क्योंकि 1971 के युद्ध के बाद बांग्लादेश को जो है एक स्वतंत्र देश का दर्जा मिला था। तो देखिए जो आपका ये स्वर्णिम विजय पर्व जो मनाया जा रहा है ये 12 दिसंबर 2021 को नई दिल्ली में इंडिया गेट लॉन में भारत पाकिस्तान 1971 के युद्ध में सशस्त्र बलों की वीरता और व्यावसायिकता पर और बांग्लादेश की मुक्ति में उनके योगदान की स्मृति में आयोजित किया गया था। और इसका उद्घाटन किसने किया था? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में एनी राइस का निधन हो गया, वो जो है किस प्रोफेशन से जुड़ी थी? तो देखिए एनी राइस ये एक लेखिका थी और ये भूत प्रेत पे ज़्यादा विश्वास करती थी। देखिए वैसे विदेश वाले तो कहते हैं कि भारत जो है ये भूत प्रेत और बाबाओं का देश है, लेकिन सबसे ज़्यादा भूत प्रेत वाली फिल्में कौन बनाता है? अमेरिका बनाता है, जो कि दुनिया का सबसे शक्तिशाली सबसे विकसित देश है। तो आइए थोड़ा सा अमेरिका की एक लेखिका है एनी राइस, इनका जो है चिट्ठा खोलते हैं कि ये क्या लिखती थी। देखिए अमेरिकी गाथिक फिक्शन लेखिका जो एनी राइस हैं ये इनको जो है द वैम्पायर क्रॉनिकल उपन्यास श्रृंखला के लिए जाना जाता है, इनका निधन हो गया है। देखिए एनी राइस का जो पहला उपन्यास था ये 1976 में पब्लिश हुआ था, इसका नाम था इंटरव्यू विद द वैम्पायर, यानी कि भूत के साथ जो है इंटरव्यू। देखिए मतलब <laughs> अमेरिका वाले भूत प्रेत के बारे में बात कर रहे हैं और ये लेखिका आपकी है एनी राइस, ठीक है। तो इनका जो ये उपन्यास था जिसका नाम था इंटरव्यू द वैम्पायर, ठीक है। तो इसमें इन्होंने Louis de Pointe du Lac नाम के एक पिशाच यानी कि भूत के बारे में जो है लिखा था और जो एक रिपोर्टर को अपने जीवन की कहानी बताता है। यानी कि एक भूत था जिसका नाम था Louis de Pointe du Lac. तो ये जो है एक रिपोर्टर को अपने जीवन के बारे में बताता है कि मैं कैसे कैसे जिया और बाद में कैसे भूत बन गया। तो <laughs> ये एक भूत का जो है इंटरव्यू था, इंटरव्यू विद द वैम्पायर. और आपको बता दूँ, अगर आपने हॉलीवुड की फिल्में देखी होंगी तो उसमें सबसे ज़्यादा आपको भूत प्रेत और पता नहीं क्या क्या है ये पिशाच वगैरह मिलेंगे। देखिए जो आपकी लेखिका थी एनी राइस, इनकी अन्य कृतियाँ थी पेंडोरा, वायलिन और Christ the Lord out of Egypt और द विचिंग आवर. अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने एस सी एस टी पर अत्याचार के खिलाफ किस राष्ट्रीय हेल्पलाइन को शुरू किया? तो देखिए जो एस सी और एस टी यानी कि जो आपके शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स हैं, ठीक है, तो उन पर अत्याचार को रोकने के लिए एक नेशनल हेल्पलाइन शुरू की गई है। ये हेल्पलाइन है वन फोर फाइव सिक्स सिक्स, ठीक है। तो अगर किसी भी एस सी और एस टी पर अत्याचार हो रहा है तो इस नंबर पर कॉल करके वो शिकायत दर्ज कर सकता है या फिर वो अपने अधिकारों को जान सकता है कि उसको क्या-क्या अधिकार मिले हैं। तो इस हेल्पलाइन का उद्देश्य है भेदभाव को समाप्त करना, सभी को सुरक्षा प्रदान करना। और ये हेल्पलाइन जो 24 घंटे उपलब्ध है टोल फ्री नंबर एक चार पाँच छः छः पर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किस समिति की सिफारिश पर देश के दिव्यांग क्रिकेटरों के लिए एक कमेटी बनाई है? तो देखिए आपको बता दूँ, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड जो है इसने जो है न्यायमूर्ति लोढ़ा समिति के सिफारिश पर भारत के दिव्यांग क्रिकेटरों के लिए एक समिति बनाई है और इस समिति के प्रस्ताव को हाल ही में बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली और बीसीसीआई के सचिव जय शाह की अध्यक्षता में मंजूरी भी मिल गई। ग्यारहवां की हाल ही में किस बैंक ने डिजिटल बैंकिंग भुगतान के लिए बॉब वर्ल्ड वेब नाम का एक समाधान लॉन्च किया है? तो देखिए इस बॉब वर्ल्ड वेब नाम के समाधान को बैंक ऑफ बड़ौदा ने लॉन्च किया है। और देखिए जो आपका ये बॉब वर्ल्ड वेब वेरेबल होगा, ये डिवाइस है एक प्रकार का और ये ग्राहकों को उनके एस पी ओ टू शरीर के तापमान, हृदय गति और रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर की निगरानी करने की अनुमति देगा। और जो बॉब वर्ल्ड वेब है इसके साथ में बैंक ऑफ बड़ौदा एक व्यक्तिगत स्वास्थ्य कोच, डॉक्टर, टेली कंसल्टेशन और इंटरैक्टिव वीडियो कोचिंग के साथ तीन महीने का एक विशेष मुफ्त वेलनेस पैकेज भी प्रदान कर रहा है। तो ये विशेष बात है बॉब वर्ल्ड वेब नाम के समाधान की। इसको अभी हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने लॉन्च किया है। देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा जो है इसका मुख्यालय गुजरात के बड़ोदरा में है। इसके अध्यक्ष हैं हसमुख अधिया और मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ के संजीव चड्ढा जी।
बारहवां प्रश्न की हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए सीजीएन सिक्स ज़ीरो फाइव उपग्रह को लॉन्च किया? तो देखिए, ये जो आपका सीजीएन सिक्स ज़ीरो फाइव उपग्रह है, इसको लॉन्च किया है चीन ने। ये एक अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए लॉन्च किया गया उपग्रह है और हाल ही में इस उपग्रह को जो उत्तरी पश्चिमी चीन है तो उत्तरी पश्चिमी चीन के जिउक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से long long March four B rocket से जो है इसको लॉन्च किया गया है, जो कि long March series carrier rocket के चार सौ मिशन को चिन्हित करता है। देखिए, चीन के जितने भी उपग्रह वगैरह लॉन्च होते हैं उनमें एक चीज़ एग्जाम में पूछा जाता है कि चीन के किस उपग्रह को किस जो है प्रक्षेपण यान से लॉन्च किया गया। तो जो आपका सीजियान सिक्स जीरो फाइव उपग्रह था, इसको long March four B rocket के द्वारा लॉन्च किया गया था, जो कि अपने सीरीज का चार सौवां मिशन था, ठीक है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। देखिए, पहला प्रश्न आपके लिए आज का कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, आंसर बताइए। देखिए, जो मंथली Current Affairs है नवंबर महीने का, उसको आप जो है पूरा का पूरा देख लीजिएगा। उसका पार्ट टू आज मैं शाम को अपलोड करूंगा नौ बजे, तो सभी लोग नौ बजे तैयार रहिएगा। दूसरा प्रश्न है आपके लिए कि ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटीज इंडेक्स 2021 में भारत किस स्थान पर है, बताइए। और तीसरा कि दिसंबर 2021 में कौन सा देश श्रेणी बी राज्यों के तहत 2022 से 2023 द्विवार्षिक के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन यानी कि इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन परिषद के लिए फिर से चुना गया है, बताइए। और चौथा कि कौन सा देश साढ़े चार दिन का कार्य सप्ताह करने वाला पहला दुनिया का देश बन गया है, बताइए। पांचवा कि हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में काशी विश्वनाथ धाम परियोजना का उद्घाटन किया, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए, का पहला प्रश्न था कि मिस यूनिवर्स 2021 कौन बनी है, तो इनका नाम है हरनाज संधू और इनके बारे में डिटेल जानना है तो परसों का वीडियो देख डालिएगा। और दूसरा प्रश्न था कि रामानुजन पुरस्कार 2021 किसको दिया गया, तो ये नीना गुप्ता को दिया गया है। और तीसरा था कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने किस स्थान से पिनाका एक्सटेंडेड रेंज 2021 का सफल परीक्षण किया, तो ये प्लेस था चांदीपुर। और चौथा था अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस कब मनाया गया, तो ये 12 दिसंबर को मनाया गया। पांचवा था अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस कब मनाया गया, तो ये 12 दिसंबर को मनाया गया। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।